दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Technical Sanju First. आज के टॉपिक में आप लोगों को जो water pump दिखाने जा रहा हूं बहुत ही खतरनाक है और बहुत ज़बरदस्त है, अच्छा है। ये देख सकते हैं इसका प्राइस जो है तीन हज़ार तीन सौ बासठ रुपये से पाँच हज़ार नौ सौ अड़तालीस रुपये तक पड़ेगा। ठीक है, चाइना का पंप है और पाँच एच पी, छः एच पी और आपको तीन एच पी सब मिल जाएगा। Gasoline water pump engine and बहुत ख़तरनाक है। तो आप लोग जो है अपने खेतों के लिए यूज कर सकते हैं। ये एक किलोमीटर तक का कवर करता है बड़ी आसानी के साथ। इसमें देखा जाए तो पूरा रेटिंग अच्छा दिया गया है और एवरेज जो देता है, माइलेज देता है जो अच्छा देता है, यानी कि एक घंटे में आधे लीटर के आसपास खपत होती है। इंजन का मॉडल है B S T one six eight F one. ठीक है, ये मॉडल नंबर है। और इंजन जो आउटपुट देता है six point five H P का देता है। और बॉक्स स्ट्रोक जो होता है फोर स्ट्रोक का होता है, जो स्ट्रोक मिलता है इसमें फोर स्ट्रोक होता है। Replacement one sixty three C C का होता है, एक सौ तिरसठ सी सी का होता है। बहुत ही अच्छा है। कंप्रेसर जो बनाता है एट पॉइंट फाइव वन, ठीक है, एट पॉइंट फाइव पॉइंट वन इतना का कंप्रेसर बनाता है। और स्पीड जो होती है इसकी तीन हज़ार से छत्तीस सौ आर पी एम तक होता है। बहुत ही ज़बरदस्त है। ऑयल कैपेसिटी इसका वन लीटर यानी वन लीटर है। ठीक है, बहुत ही अच्छा है। वन पॉइंट फाइव लीटर, सॉरी, डेढ़ लीटर की कैपेसिटी होती है। अच्छा water pump है और छोटा स्मॉल होता है। ठीक है, बहुत ज़बरदस्त होता है। इसका पैकेजिंग वगैरह बहुत ही अच्छा से आता है। यदि आप अली एक्सप्रेस वेबसाइट से यहाँ से मंगाते हैं तो आपको सेवन से ट्वेंटी डेज़ में आ जाएगा मिलके बन के, और बहुत ही अच्छा है। ये वाला नया water pump है, इक्कीस हज़ार नौ सौ आठ सौ अट्ठानबे रुपये का, यानी नाइन्टी नाइन पीस मिलता है। और बीस हज़ार से बीस हज़ार आठ सौ चौंसठ रुपये का दो सौ निन्यानबे पीस मिलेगा। ठीक है, यदि आप दुकान कर रखे हैं तो दुकान के लिए यूज कर सकते हैं, बना सकते हैं। ठीक है, और आप देख सकते हैं कि तीन सौ पीस से ऊपर जब मंगाएंगे तो उन्नीस हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये ये water pump पड़ने वाला है। ये वाला सोलर पंप है। आपको जो है जो इलेक्ट्रिसिटी होती है, जो बिजली वाला होता है, उससे काम कर सकते हैं, और लेकिन इसको अलग से आउटपुट दे सकते हैं। जैसे कि हो गया इन्वर्टर हो गया, वाटर सॉरी सोलर पंप हो गया, सोलर से भी चार्जेबल जो होता है उससे भी काम चला सकते हैं, बहुत ही अच्छा होता है। तो आप लोगों को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ऑयल नहीं लगने वाला है, सोलर पंप से आराम से चलने वाला है। तो डीसी का मोटर भी होता है, बहुत ही अच्छा होता है और इसका पानी का प्रेशर जो होता है बहुत ख़तरनाक होता है और आपको बहुत ज़्यादा आउटपुट देता है, बहुत ही अच्छा है, बहुत ख़तरनाक है। डीसी कंट्रोलर भी साथ में मिलता है, ठीक है। आप सोच लीजिए कि आपको सब कुछ इसमें मिल रहा है। ये छोटा सा water pump है, बीस हज़ार से इक्कीस हज़ार रुपये के आसपास पड़ता है, तो आप लोग मंगा सकते हैं, ठीक है। देख सकते हैं इसमें जो इमेज दिख रहा है बहुत ख़तरनाक है और अलग टाइप का water pump दिख रहा है। इसका जो होंडा का इसमें राउंड कलर का जो पंपिंग दिया गया है बहुत ही अच्छा है, मुझे तो बहुत जमता है। नया मॉडल का है, नया डिज़ाइन का है, बहुत ख़तरनाक, दिखने में एकदम अलग है, ठीक है। यदि पानी की बारिश भी होती है तो इसके इंजन पे कोई असर नहीं होता, क्योंकि इसके ऊपर जो है एक पतरे का टॉप लगाया गया है ताकि पानी का बारिश भी हो तो इसके अंदर बारिश का पानी भी ना जाए, ठीक है। डीसी का पेमेंट वगैरह यानी कि जो आउटपुट आता है कंट्रोलर, वो सब इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से यूनिक करके दिया जाता है ताकि हमारे ग्राहक को, हमारे किसान को कोई दिक्कत ना होने पाए। वीडियो पे यदि पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रख लेना और पहले से हैं तो लाइक कर देना ताकि आप लोगों को ऐसी वीडियो देखने को हमेशा मिलती रहे, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं कि इसका जो प्रोफेशनल सर्टिफिकेट मिला है पूरा यानी वर्ल्ड की तरफ से मिला हुआ है ताकि कोई दिक्कत ना हो किसी भी कस्टमर को ख़रीदने के समय पे। नौ हज़ार चार सौ तिरासी तिरासी रुपये का इसमें दस पीस मिलेगा। यदि आप मंगाते हैं दुकान के लिए, भाई आप लोगों को इतना तो मंगाना ही पड़ेगा। और सौ से एक नौ सौ निन्यानबे पीस तक मंगाएंगे तो आपको नौ हज़ार बावन रुपये का पड़ेगा, ठीक है। यानी कि आप लोगों ने शॉप बना रखा है, शॉप ले रखा है तो तीन चार दुकानों मिल के तीन तीन सौ करके मंगा सकते हैं, ठीक है। ये देख सकते हैं। और एक हज़ार पीस मंगाने पे आठ हज़ार छः सौ इक्कीस रुपये इतना सस्ता पड़ता है। और यदि आप इसको बेचेंगे ना तो कह रहा हूँ कि तीस से पैंतीस हज़ार के बीच में बिक जाएगा बहुत ही आराम से, क्योंकि डिज़ाइन ही अलग है, ख़तरनाक है और दिखने में ब्लैक कलर का भी होता है। और इसका जो पंप का बॉडी होता है राउंड टाइप का होता है और जो डीजल पेट्रोल यूज होता है इसमें 1.5 लीटर का होता है टंकी और बहुत ख़तरनाक होता है। आपको देख सकते हैं, आप खुद अपनी आंखों से इसका इंजन का कलर देख सकते हैं, इंजन का मॉडल देख सकते हैं। इंजन का कलर और मॉडल बहुत अलग है, डिफरेंट है। तो दोस्तों आपको ये इंजन पसंद आया तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताना कि हमें आ, आपका ये इंजन पसंद आया है या नहीं आया है। तब हम थोड़ा एक्टिवेट होंगे तो कि हम आपको और अच्छे से वीडियो और अच्छे अच्छे water pump लेके आते रहे हैं। हमारे जो पुराने दर्शक हैं उन सभी को मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं, क्योंकि हमारा साथ दिया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया और बेल आइकन प्रेस करके रखा है। उनके पास हमेशा नई वीडियो जब भी मेरी रिलीज़ होती है उनके पास पहुंचता है और वो देखते हैं नया से नया डिज़ाइन वाला water pump कौन सा आ रहा है और कौन सा यानी अच्छा है, कौन सा नहीं अच्छा है, कहाँ से हमें लेना है, कहाँ से नहीं लेना है, इसके बारे में पूरा देखते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं आप लोगों को बहुत ही ख़तरनाक water pump लेके आया हूँ। इसका जो स्पीड होता है, पानी का स्पीड बहुत ही अच्छा है और जो यानी पानी खींचता है जहाँ पे, वहाँ पे जो इसका माउथ होता है, जो मुंह होता है, बहुत ही बड़ा होता है और पानी का जो स्पीड यानी खींचने वाला होता है उसका थोड़ा डिफरेंट है, अलग है। पानी ज़्यादा खींचने के लिए उसको थोड़ा अलग डिफरेंट टाइप में बना दिया गया है और पानी बहुत ज़्यादा स्पीड में देता है। इसीलिए यानी कि इंडिया के अंदर जो water pump बनाए जाते हैं उनसे काली काफ़ी डिफरेंट में अलग तरीके से बनाए जाते हैं और सराहे जाते हैं, ताकि हमारे किसान भाइयों को कोई दिक्कत हो ना। बहुत ही अच्छा है, मुझे अच्छा लगा water pump ये वाला। और आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, हम आपके कमेंट का इंतज़ार करेंगे। ठीक है, तो देख सकते हैं इसमें पानी का जो सिस्टम है बहुत ख़तरनाक आया दिया गया है और इसका जो बनावट है, ये इंजन का बनावट थोड़ा अलग ही है, डिफरेंट टाइप में है। पानी स्पीड जो है आप किसी भी एंगल से लगा सकते हैं, किसी भी तरीके से, इसमें आपको कोई परेशानी होने वाली नहीं। सर्विस इसकी बहुत ही अच्छी होती है।